राम लला के लिए धन कुबेर अम्बानी ने खोला अपना खजाना राम लला के चर्णों में नीता मुकेश ने चड़हाया करोडों का चड़हावा राम मंदिर ट्रस्ट में अम्बानी परिवार ने दान की 2.51 करोड की रकम चोटे बेटे के शुब विवहा से पहले लिया राम लला का आश्रवार जी हाँ राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा के शुब हफसर पर अम्बानी परिवार सिफ राम रंग में रंगा ही नहीं बलकि राम लला के लिए नीता और मुकेश अम्बानी ने अपनी तिजोरी के दर्वाजे भी खोल दिये हैं। बीते दिन राम लला प्राण प्रतिष्ठा समहरों के साक्षी बने मुकेश और नीता अम्बानी ने मंदल ट्रस्ट को करोडों की रकम दान में दी है। अब ये बात तो किसी से चिपी नहीं रही है कि तेश के सबसे अमीर बिजनसमेन और एलाइन्स इंडस्ट्रीज के मालिक मुकेश अम्बानी और उनका पूरा परिवार भगवान में गहरी आस्था रखता है। तो एक बार फिर नीता और मुकेश अम्बानी ने दिखाई है अपनी प्रभु भक्ती की शक्ती। में 2.51 करोड रुपे दान किये हैं। पतादें कि यही ट्रस्ट अयोधिया में राम मंदिर के निर्मान और प्रभंधन का प्रभारी है। इससे पहले ऐसी खबरे आई थी कि अम्बानी परिवार ने राम मंदिर के लिए 33 किलो सोने का महादान दिया है। रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा था कि अम्बानी परिवार की तरफ से सोने के बने तीन मुकुट दान किये गए हैं जो की 33 किलो सोने से बने हैं। हाला कि इस दावे को बाद में मंदिर ट्रस्ट की तरफ से गलत बताया गया था। और अब जानकारी आई है कि अम्बानी परिवार ने 33 किलो सोने का नहीं बल्की 2.51 करोर रुपे का महादान किया है। बतादें कि राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा समहारो के लिए मुकेश और नीता अम्बानी को खास तोर से निमंत्रन मिला था। मुकेश और नीता अम्बानी का नाम समहारो के अती विशिष्ट महमानों में शामिल था। तो इस एतिहासिक मौके पर मुकेश और नीता अपने दोनों बेटों, बहुओं और बेटी दामाद को साथ लेकर पहुँचे थे इस दोरान सभी पारंपरिक लुक में नजर आएं नीतामबानी ने लाल कलर की पारंपरिक पटोला साड़ी पहनी थी तो वहीं बड़ी बहुशलो का और होने वाली छोटी बहु राधिका मर्चिंट भी साड़ी पहने आयोध्या पहुची बताया जा रहा है कि अनन्त अमबानी ने मंगेतर राधिका संग रामलला का खासतोर से अशिरुबात लिया जानकारी के लिए बता दें कि अगले महीने मार्च में राधिका और अनन्त के प्री वेडिंग फंक्शन्स शुरू होने जा रहे हैं ये सभी फंक्शन्स जामनगर गुजरात में होंगे तो उससे ठीक पहले अनन्त ने राधिका के साथ रामलला का शुरुआत लिया है झाले मार्च में होंगे तो उसकते हैं झाले मार्च में हो उसकते हैं